बजट सेग्मेंट की फोन की बात करी जाए या मीडरेन सेग्मेंट की फोन की बात करी जाए यहां पर आपको एक-एक मैक्रो केमरा आचकल देखने को मिलने लग ज़या है लेकिन इस macro camera के इस्तिमाल करके आप छोटी छोटी tricks लगा के काफी अच्छी और amazing photos कीच सकते हो इस video के अंदर मैं आपको कुछ ऐसी tricks बताने वाला हूँ जिसमें आप अपनी घरेलू चीजों का इस्तिमाल करके macro camera का use करके काफी अच्छी images खेच सकते हो लेकिन भाई इस video को start करने से पहले मैं आपको disclaimer देता हूँ इस video के अंदर आपको घरेलू चीजों का इस्तिमाल करना होगा और वो आपको kitchen में से जाकर लानी पड़ेगी तो भाई अगर आपकी साधी नहीं हुई है तो मम्मी से balance पढ़ने का खत्रा है और अगर साधी हो गई है आपकी तो भाई या फिर तो भगवानी आपका मालिक है तो आप अपनी जिम्मेदारी पर ये सारी चीजे kitchen से निकाल के लाएं मैं तो भाई बड़ी रिसक लेकर निकाल के ले आया हूँ तो जो कुछ सामगरी है वो मैं आपको बता देता हूँ क्या क्या आपको लगेगा तो उसके लिए आपको लगेगा एक काच का ग्लास या ऐसा कुछ काच की कटोरी जैसा कुछ और जिसके नीचे से आप light को transfer कर पाएं उसी के साथ में आपको लगेगा दूर रखा हूआ है तो उसी के साथ में आपको लगेगा थोड़ासा तेल जो कि घर में खाने का तेल आता है वो भी आप यूस कर सकते है यानि कि refined oil आपको लगेगा थोड़ासा और एक चमच की जरुद पढ़ेगी जो कि मैंने यहां पर रख रखी है तो आपको कैसे इस से फोटोस लेने और दूसरी जो ट्रिक मैं आपको बताने वाला हूँ उसकी सामगरी मैं बाद में बता हूँगा अभी इस सामगरी से फटा फट सेपन वीडियो को स्टाट कर लेते हैं पहली ट्रिक में आपको बता देता हूँ मेरा नाम है यश्कोर प्रोटेक विलेज चैनल में आपका स्वागत है बाई सबसे पहले आपको क्या करना है आपको कुछ अच्छा सा कलरफुल वाला वाल पेपर निकालना है जैसे कि मैं यहाँ पर सेलेक्ट करता हूँ यह वाला वाल पेपर और इसको आपको फुल स्क्रीन करने के बाद में इस फोन को आप रख दो नीचे और इसके बाद में क्या करेंगे हम यहाँ पर यह जो पानी का ग्लास है इसको रख दो आप इसके ऊपर तो यहाँ पर मैंने इसको रख दिया है अब इस्तेमाल करना है हमको Refined Oil का तो यहाँ पर अपन क्या करेंगे इसके अंदर थोड़ा सा पानी में Refined Oil डाल के देखते हैं जितना लगे भाई स्वादा नूसार आप उसे आप से डाल सकते हो बस हमको यह make sure करना है कि इसके अंदर bubbles अच्छे से बनने लग जाए तो यहाँ पर अगर आप देख पा रहे हो तो थोड़े थोड़े bubbles यहाँ पर आपको देखने को मिलने लग जए हैं अब आपको जाना है अपने smartphone के camera में वहाँ पर जाके आपको macro camera on करना है और यहाँ पर जाके आपको focus करना है और आप photo click कर सकते हो यहाँ पर अभी आपको ज़्यादा bubbles देखने को नहीं मिल रहे है लेकिन फिर भी मैं आपको एक normal photo लेके बता देता हूँ यहाँ पर एक और photo लेते हैं macro lens को आप on करना मत भूलना और जैसा कि इस photo को आप देखोगे तो यहाँ पर आपको छोटा सा bubble देखने को मिलने लग गया है तो अब अपने को क्या करना है number of bubbles यहाँ पर बढ़ाने है तो आपको चाहिए उसके लिए एक चमच और इससे आप इसको अच्छे से मिला दो जैसे ही आप इसको मिलाओगे तो इसके अंदर bubble बनना स्टार्ट हो जाएंगे तेल को साइड में रख देते हैं तो यहाँ पर वीडियो में तेल लग जाएगा तो यहाँ पर जिस हिसाब से आप देख पा रहे हो थोड़े गुद बबल्स यहाँ पर आपको बनने लग गए है और अब आपको फटाफट से करना है क्योंकि यह बबल्स बहुत जल्ली घायब हो जाते है तो वापस अपने macro को focus करो और एक फटाख से short लो और मैं बोलूँगा कि भाई एक मतलो लेते जाओ लेते जाओ एक कोई सा भी आपका अच्छा आजाएगा क्योंकि हम लोग इतने expert photographers तो नहीं है तो यहाँ पर आपको continuous photos लेते रहना है तो यहाँ पर जिसे आपको आप देख सकते हो यह कुछ images आई है यहाँ पर आपको काफी अच्छा effect देखने को मिलेगा काफी अच्छी images देखने को मिलेगी कुछ samples मैं add करता हूँ और आप उनको देखो भाई इसी technique से मैंने उसको बनाए है और काफी तगड़े लगते हैं यह photos थोड़ी सी आप एगर इसमें editing कर लोगे तो भाई wallpaper बनाने के लिए Instagram पर चमक धमक मचाने के लिए काफी तगड़ी में जैसा आपके लिए मिल जाई है तो भाई दूसरी trick में काम आने वाले है हमारे लिए यह बाबा रामदेव जी का shampoo यहाँ पर आपको क्या करना है कि यहाँ पर आपको थोड़ा सा जाग बनाना है उसी काच की glass में आपने क्या करा है थोड़ा सा जाग बना लो सर्फ ले लो, shampoo ले लो, कुछ भी आप ले सकते हो बस हलका सा जाग यहाँ पर आपके लिए बनना चीए और फिर क्या करना है आपको जो smartphone है उसकी आप torch को चालू कर लो नीचे रख लो और उसके उपर इसको बिल्कुल center में position करके इसको वहाँ पर रख लो तो भाई एक अलगी पहले तो आपको लैंप का effect मिलने लग गया उसमें और अब मैं बात करूँ macro shots की तो यहाँ पर आप चालू करो आपके macro camera को और उससे एक must वाला photo लेकि देखो अभी आपको पता पड़ेगा कैसी image आपको मिलती है यहाँ पर मैंने एक photo ली है तो यहाँ पर कुछ कुछ आपको एक है ना क्या बोलते हैं कुछ virus type की बोल दो आप या bacteria type की वैसे भी by corona का time चल रहा है तो कुछ उस type की image का आपको illusion देखने को मिलता है यहाँ पर और काफी अच्छी wallpapers बगेरा बनाने के लिए काफी अच्छी photos आ जाती है तो मैं आपको एक बार फिर से trick बता देता हूँ क्या करना है शेंपू लो थोड़ा सा जाग बनाओ ग्लास में उसको आप रखो flashlight के उपर और ज्यादा आपको थोड़ा सा अच्छा effect चीए तो आप क्या करो चमच लो उसको अच्छे से मिला लो ताकि थोड़ा सा वो bubbly हो जाए थोड़ा सा और ज्यादा उसके अंदर जाग बन जाए और आपको illusion अच्छा उसके अंदर देखने को मिले फिर यहाँ पर again आपको क्या करना है macro camera अपना चालू करो रखो उसको point करो और shoot करो तो यहाँ पर वापस आप देख सकते हो यह फोटो को तो कुछ इस तरीके की आपको फोटो मिलेगी कुछ इस तरीके की आपको detailed photo मिलेगी काफी अच्छी image से आप इससे capture कर सकते हो और भाई यह light को आप change भी कर सकते हो यहाँ पर मैंने white light रखा हुआ है इसको अगर आप change करोगे कुछ अलग में तो वो कुछ अलग type की photo आप उससे ले सकते हो तो भाई कुछ इस तरीकी की trick लगा कर आप भी अपने smartphone के macro camera से काफी अच्छी images खीच सकते हो यहाँ पर जैसा कि आप देख सकते हो और काफी अच्छी images आती है और भाई आप अगर थूड़ी को trick लगा लो तो अपने smartphone camera से double output अपन निकाल सकते है और भाई इन tricks का इस्तेमाल करके अगर आप photos वगिरा खीचते हो Instagram पर उनको post करना, महाँ पर में को tag करना screen पर नीचे आपको मेरा Instagram handle दिख रहा होगा महाँ पर जाके मैं को follow कर लो, tag कर देना कोई नई trick अगर आप लगाते हो और अच्छी images खिषते हो तो भाई उनके लिए भी मुझे tag करो, मैं हो सकता है आपको personal में message करके वो trick पूछूँ आपसे, आप मुझे trick जरूर से बताना उसको अपन वीडियो में feature करेंगे मैं आपका नाम भी उस वीडियो के अंदर feature करूँगा इस वीडियो के अंदर आप मेरे को बताना भाई के ये दूर tricks आपको कैसी लगी comment करके मैं को जरूर से बता देना वीडियो अगर अच्छा लगाता है वीडियो को like करना चैनल को subscribe नहीं किया तो चैनल को subscribe कर लेना वेल आइकन दबादेना ओल वाल option से लेट कर लेना ताकि मेरे वीडियो को notifications पहुंच जाए आपको तुरन से मैं मिलूँ आपसे अगले वीडियो में तब तक के लिए बाबाई